Hello नमस्ते इसलिए, कैसे हैं आप सभी? मैं जिज्ञासा स्वागत करती हूँ आप सभी का ashish singh lectures के इस नए वीडियो में, जिसमें हम हमारा टॉपिक प्रकाशिकी को कंटिन्यू करने वाले हैं। प्रीवियस लेक्चर में हम कहाँ तक पढ़ चुके थे? प्रीवियस लेक्चर में हमने ये देख लिया था कि लेंसों के द्वारा जो नियम है, प्रकाश किस तरीके से आपतित होगा लेंस पर और किस प्रकार से अपवर्तित होकर के जाएगा, वो नियम हमने देख लिए थे। और आज के इस लेक्चर में हम लेंसों द्वारा प्रतिबिंब निर्माण पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर हम। यहाँ पर नियम मैं फिर से दोहरा देती हूँ कि लेंस के मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरण, देखो हमने अगर दर्पण पढ़ा है ना तो ये भी आपके लिए कोई बहुत बड़ी भारी बात नहीं होने वाली है अगर आपने दर्पण पढ़ लिया है तो। सबसे पहला फर्स्ट केस है, यहाँ ये आपका लेंस है, ये आपका लेंस, ये आपकी मुख्य अक्ष, ये आपका प्रकाशिक केंद्र, ये आपकी फोकस, इसको हम प्रथम फोकस बोल देंगे, इसको हम द्वितीय फोकस बोल देंगे, इसको हम 2F1 बोल देंगे और इसको हम 2F2 बोल देंगे। तो प्रथम नियम क्या कहता है, ये आपने पहले भी सुना हुआ है कि अगर कोई प्रकाश किरण लेंस के मुख्य अक्ष के समांतर आती है, अगर कोई प्रकाश किरण लेंस के मुख्य अक्ष के समांतर आती है तो लेंस से अपवर्तित होने के बाद में, लेंस से अपवर्तित होने के बाद में फोकस से होकर के निकल जाएगी। सिंपल, इजी था, पढ़ा हुआ है पहले हमने ये। अगर यही चीज हमसे अवतल लेंस के लिए पूछ ले तो हम कैसे करेंगे? यही चीज हमसे अगर अवतल लेंस के लिए पूछ ले तो सबसे पहले हम अवतल लेंस ड्रॉ करेंगे। ये हमारा अवतल लेंस है, मुख्य अक्ष, प्रकाशिक केंद्र, F1, F2, 2F1, 2F2। अगर कोई प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर आती है तो हमें तो पता है कि ये जो हमारा अवतल लेंस है ये तो एक अपसारी लेंस है, तो मतलब यहां से जो प्रकाश किरण आएगी ये इस तरीके से अपसरित हो जाएगी। तो यहाँ पर अवतल लेंस के केस में हमें क्या लगता है कि जो प्रकाश किरण है पीछे इस किसी बिंदु से निकल करके आ रही होगी। ठीक, अगला केस क्या है कि लेंस के फोकस से होकर आने वाली किरणें अपवर्तन के पश्चात अक्ष के समांतर हो जाती है। सेकंड केस देख लेंगे हम। सबसे पहले उत्तल लेंस के लिए बना रही हूं मैं कि ये हमारा उत्तल लेंस है, प्रकाशिक केंद्र F1, 2F1, F2, 2F2। ठीक है। दूसरा नियम क्या कहता है कि यदि कोई प्रकाश किरण लेंस से आपतित हो रही है, और किस तरीके से आपतित हो रही है कि वो फोकस से होकर के आ रही है, तो लेंस से अपवर्तन के पश्चात ये प्रकाश किरण लेंस की मुख्य अक्ष के समांतर निकल जाएगा। ठीक, इसी चीज को अगर हम, एक सेकेंड, ये थोड़ी लाइन हल्की सी टेढ़ी हो गई है तो हम इसको हल्का सा सीधा कर लेंगे इस तरीके से। इसी केस को अगर हम अवतल लेंस के लिए बनाएं तो किस प्रकार दिखाई देगा? कुछ इस प्रकार दिखाई देगा। ये हमारा अवतल लेंस है, प्रकाशिक केंद्र, प्रथम फोकस, द्वितीय फोकस, ये 2F2। अब क्या है कि अगर कोई प्रकाश किरण फोकस से होती हुई आ रही है तो क्या होगा, लेंस से अपवर्तित होने के बाद में वो लेंस के मुख्य अक्ष के समांतर चली जाएगी। तो यहाँ पर ये जो केस है ना, कुछ आपको इस तरीके से दिखाई देगा कि हमारी कोई प्रकाश किरण है वो इस तरीके से आती है और लेंस से अपवर्तित होने के बाद में समांतर होकर के चली जाती है। तो यहाँ पर अगेन हमको इसको कैसे दिखाना है, हमको इसको ऐसे डॉटेड के रूप में रिप्रेजेंट करना है, डॉट बना करके हम इसे दर्शाएंगे। ठीक है, ये देख लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। फिर ये तो हमारे दो नियम हो गए, तीसरे नियम पर आएंगे हम। तीसरा नियम हमारा क्या है? तीसरा नियम हमारा क्या है कि लेंस के प्रकाशिक केंद्र से होकर आने वाली प्रकाश किरणें अपवर्तन के पश्चात बिना अपने मार्ग में विचलन किए सीधी सीधी गुजर जाती है, निकल जाती है। तो यहाँ पर अगर आपकी प्रकाश किरण कैसी आ रही है, प्रकाशिक केंद्र से होते हुए आ रही है, यहाँ पर हम ड्रॉ कर लेंगे अगेन इसको, क्योंकि अगर आपको नियम नहीं पता होगा तो आप प्रतिबिंब निर्माण कैसे करोगे। तो इस तरीके से आती है, ये हमारा मुख्य अक्ष O, F1, 2F1, F2, 2F2। अब प्रकाश किरण कैसी आ रही है? प्रकाश किरण आ रही है मुख्य अक्ष से होती हुई, सॉरी प्रकाशिक केंद्र से होती हुई। तो अगर प्रकाशिक केंद्र से होती हुई आ रही है तो बिना अपने पथ में विचलन किए ये सीधी सीधी निकल जाएगी। इसी सेम चीज को अब हम अवतल लेंस के लिए बना लेते हैं।
भले ही आपके प्रतिबिंब निर्माण नहीं आएगा, लेकिन अगर ऐसे ड्रॉ करेंगे हम तो आपको याद होता जाएगा। इससे जुड़े हुए प्रश्न तो पूछे जा सकते हैं ना, तो प्रश्न आपको तब हल होंगे जब आपको पूरी की पूरी टेबल याद होगी कि किस प्रकार प्रतिबिंब बनता है। नेक्स्ट, यहां पर भी क्या है कि अगर प्रकाशिक केंद्र से प्रकाश किरण आ रही है तो बिना विचलित हुए ये केंद्र से ही निकल जाएगी। ये कुछ हमारे नियम थे। अब हम प्रतिबिंब किस प्रकार के बनते हैं उस पर आ जाते हैं। यहां पर पहले मैं आपको टेबल बता रही हूं, फिर मैं आपको ड्रॉ करके भी बताऊंगी। यहां पर देखो, पहले तो टेबल याद करनी आनी चाहिए। यहाँ पर आपकी वस्तु की स्थिति दे रखी है, प्रतिबिंब की स्थिति दे रखी है, प्रतिबिंब का आकार और प्रतिबिंब की प्रकृति। हम क्या करेंगे, सबसे पहले लेंस को अनंत पर रखते हैं, सॉरी लेंस के सामने वस्तु को अनंत पर रखते हैं, उसके बाद में अनंत से वस्तु को उठा करके पास में लाते जाते हैं, लेंस के पास में लाते जाते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं वस्तु को अनंत पर रखूंगी लेंस के सामने तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, F2 पर। क्यों F2 बोल रहा है ये? क्योंकि यहाँ पर है ना, हमने क्या फिक्स कर रखा है कि हम जो हमारा बिंब है या फिर हमारी जो वस्तु है उसको हम लेफ्ट हैंड साइड ही रखते हैं, बाएं हाथ की तरफ ही रखते हैं, इसीलिए। तो यहाँ पर अनंत पर जब हम वस्तु को रखेंगे तो जो हमारा प्रतिबिंब है वो कहाँ बनता है, फोकस पर। और उसी प्रकार अगर हम वस्तु को फोकस पर रख रहे हैं F1 first वाली पे, ऐसा होता है ना, ये F1 होती है और ये F2 होती है, है ना। इसी प्रकार अगर हम हमारी वस्तु को F1 पर रख रहे हैं तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, अनंत पर। वस्तु अनंत पर तो प्रतिबिंब फोकस पर, वस्तु फोकस पर तो प्रतिबिंब अनंत पर। ठीक है, फिर मैं क्या करूंगी, हमारे प्रतिबिंब को उठा करके मैं थोड़ा सा आगे ले आऊंगी। अभी अनंत पर कहीं पड़ा था और अब जो है मैं इसको 2F1 या फिर 2F2 के पीछे कहीं रख दूंगी, है ना। तो यहाँ पर बनाएगा। तो मैं यहाँ पर कहीं पर उठा करके अगर वस्तु को रखती हूँ तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, F2 और 2F2 के बीच में बनेगा। अगर मैं हमारे प्रतिबिंब को F1 पर रखती हूँ तो प्रतिबिंब भी F पर बनेगा। और अगर मैं प्रतिबिंब को, और अगर मैं वस्तु को, सॉरी, अगर मैं वस्तु को F1 और 2F1 के बीच में रखती हूँ तो प्रतिबिंब कहाँ बन जाएगा, 2F2 के पीछे बनेगा। तो यहाँ आपको क्या देखना है, फिर से बता रही हूं मैं, यहाँ आपको क्या ध्यान रखना है कि अगर आपने वस्तु को अनंत पर रखा है तो प्रतिबिंब बन रही है फोकस पर, और अगर आपने वस्तु को फोकस पर रख दिया है तो प्रतिबिंब बन रहा है अनंत पर। अगर आपने वस्तु को 2F1 के पीछे रखा है तो आपका प्रतिबिंब बन रहा है F2 और 2F2 के बीच। और यदि आपने वस्तु को F1 और 2F1 के बीच में रखा है तो आपका प्रतिबिंब बन रहा है F2 के पीछे, 2F2 के पीछे। आप अगर वस्तु को रख रहे हो 2F1 पर तो आपका जो प्रतिबिंब है वो भी कहाँ बनेगा, फोकस पर ही बनेगा। कर्वेचर पर रखते हो तो कर्वेचर पर ही बनेगा, वैसा वाला केस है। और अगर आप वस्तु को लेंस के प्रकाशिक केंद्र और F1 के बीच रखते हो तो जो आपका प्रतिबिंब है वो कहाँ बनेगा, वो लेंस के पीछे बनेगा, लेंस के पीछे बनेगा और आकार जो होगा उसका बड़ा होगा। यहां पर देखो जैसे जैसे आप वस्तु को लेंस के पास में लाओगे उसका आकार बढ़ता जाएगा। तो यहां देखो पहले बहुत छोटा था, फिर थोड़ा छोटा था, फिर यहां पर वस्तु के बराबर बनेगा। मैं आपको आगे लिखवा रही हूं तो आप वहां करेक्शन कर लेना, सही चीजें लिख लेना। यहाँ पर वस्तु से बड़ा बनेगा, फिर बहुत बड़ा बनेगा, फिर वस्तु से बड़ा बनेगा। तो ये सब केसेस जो हैं हम यहाँ पर ड्रॉ करके देखेंगे तभी समझ में आएगा, तभी फील आएगा, नहीं तो ऐसे ऊपर ऊपर से पढ़ने का कोई सेंस नहीं है। भले हमारे NDA में ड्रॉ करने के लिए नहीं आएंगे, पर जब आपको डायग्राम की क्लैरिटी होगी ना, अगर आपको डायग्राम की क्लैरिटी होगी तो आपका क्वेश्चन सॉल्व करने का जो पैटर्न है वो वैसे ही अच्छा हो जाएगा। तो यहाँ पर हम पहला केस ले रहे हैं, जब हम पहला केस ले रहे हैं जब हमने वस्तु को अनंत पर रखा है, वस्तु अनंत पर है तो क्या होता है। तो ये हमारा उत्तल लेंस, जो हमने अवतल दर्पण के लिए 6 केस पढ़े थे ना, सेम टू सेम हमारे उत्तल लेंस के हैं। बस यहाँ पर हम कर्वेचर की जगह 2f लिखते हैं, c की जगह हम 2f लिखते हैं। तो यहाँ पर अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें, चाहे वो दर्पण हो चाहे लेंस हो, उनके मुख्य अक्ष के समांतर ही आती है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरणें लेंस से अपवर्तन होने के बाद में मुख्य फोकस से होकर के गुजर जाती है। इस प्रकार गुजर जाएगी। हो सकता है कि मेरी लाइन हल्की सी टेढ़ी हो क्योंकि यहाँ मैं स्केल का यूज नहीं कर रही हूँ, फ्री हैंड से डायग्राम बना रही हूँ। यहाँ पर दूसरी प्रकाश किरण भी जो है हमारे मुख्य अक्ष के समांतर आएगी और लेंस से अपवर्तित होने के बाद में फोकस से होकर के गुजर जाएगी। ठीक है, तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि जो हमारा प्रतिबिंब है, देखो प्रतिबिंब कहाँ बना है, तो प्रतिबिंब हमारा बना है स्थिति क्या है उसकी, प्रतिबिंब की स्थिति क्या है? तो स्थिति हम देख रहे हैं कि F2 पर बना है। जब आपने क्या करा है, वस्तु को अनंत पर रखा है, ठीक है। प्रकृति कैसी है? तो प्रकृति को क्या देख रहे हो आप कि जो अपवर्तन होने के बाद में प्रकाश किरणें हैं वो सच में मिली है एक दूसरे से, उनका वास्तविक कटान हुआ है, रियल में जो अपवर्तित किरणें हैं एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है। तो यहाँ पर जो प्रकृति होगी कैसी होगी, वास्तविक होगी। और वास्तविक प्रतिबिंब सदैव कैसे बनते हैं, उल्टे बनते हैं। तो वास्तविक व उल्टा प्रतिबिंब आपका बनेगा। अभी मैं इसको ऊपर कर दूंगी तो आप और से इसको देख करके कॉपी कर लेना। थर्ड क्या है, आकार कैसा बनेगा, आकार कैसा बनेगा? तो आकार के लिए हम लिख देंगे भाई कि बिंदु आकार या फिर अत्यधिक छोटा, कुछ भी लिख सकते हो आप कि बिंदु आकार का प्रतिबिंब बन रहा है या फिर अत्यधिक छोटा, इसको इंग्लिश में बोलते हैं हाईली डिमिनिश्ड, अत्यधिक छोटा, ठीक है। तो फर्स्ट केस हो गया। अब मैं क्या करूंगी, वस्तु को उठा करके थोड़ा और आगे ले आऊंगी। तो इस केस के अंदर ये हमारा O, F1, 2F1, F2 और 2F2, ठीक है। तो यहाँ पर हम वस्तु की स्थिति भी लिख लेते हैं कि जो हमारी वस्तु है उसको हमने कहाँ रखा है, 2F1 से पीछे रखेंगे। तो यहाँ लिख देती हूँ 2F1 से परे भी लिखा होता है कहीं कहीं पर और कहीं कहीं पर पीछे भी लिखा होता है, तो दोनों ही सही है, बस आपको अनंत से उठा करके थोड़ा पास ले आना है। इस स्थिति के अंदर जो हमारी प्रकाश किरणें हैं वो किस प्रकार आएगी, तो सबसे पहले प्रकाश किरण जो है हमारे मुख्य अक्ष के समांतर आती है और अपवर्तित होने के बाद में लेंस से फोकस से होकर के गुजर जाती है। फर्स्ट केस ये हो गया। सेकंड में आप क्या ले लोगे, सेकंड में आप ऐसा कर लो, और यहाँ पर पहले मैं आपका लेंस बना देती हूँ वस्तु। दूसरा केस हम क्या लेते हैं कि अगर प्रकाश किरण प्रकाशिक केंद्र से होते हुए आ रही है तो वो आपकी, अगर आपकी प्रकाश किरण प्रकाशिक केंद्र से होते हुए आ रही है तो लेंस से अपवर्तन होने के बाद में उसका विचलन नहीं होगा और वो सीधी सीधी गुजर जाएगी। अब यहाँ पर अगर मैं इस बिंदु को ट्रेस करती हूँ तो मेरे को जो प्रतिबिंब है वो यहाँ कहीं मिलता है। तो यहाँ पर मैं हमारे वस्तु के जो हमारा प्रतिबिंब बना है उसके लिए क्या पॉइंट लिख सकती हूँ कि जो हमारा प्रतिबिंब है उसकी स्थिति कहाँ है। सबसे पहले देखो, तो अगर मैंने हमारे बिंब को 2F1 से पीछे रखा है तो जो हमारा नीचे लिख देते हैं इसको। तो जो हमारे प्रतिबिंब की स्थिति है वो क्या है, F2 तथा 2F2 के बीच। दूसरा पॉइंट हम क्या नोटिस कर रहे हैं इसके लिए, दूसरा पॉइंट हम नोटिस कर रहे हैं कि जो हमारा प्रतिबिंब है वो कैसे बन रहा है, अपवर्तित किरणों के वास्तविक प्रतिछेदन से बन रहा है। तो यहाँ प्रकृति कैसी हो जाएगी, प्रकृति कैसी हो जाएगी हमारे प्रतिबिंब की, हमारे प्रतिबिंब की प्रकृति होगी वास्तविक, मैं वास्तविक का सिर्फ वा लिख रही हूं, व उल्टा, ठीक है। और तीसरा आकार अगर हम देख रहे हैं तो वस्तु की तुलना में छोटा बना है, वस्तु की तुलना में जो आकार है वो छोटा है। तो हम यहाँ लिख देंगे कि जो हमारा प्रतिबिंब बना है वो छोटा बना है। नेक्स्ट देखें हम फोर्थ केस देखेंगे, सॉरी थर्ड केस देखेंगे हम। थर्ड केस में क्या करेंगे, हम हमारे वस्तु को अब F1 पर रख देंगे। वस्तु की स्थिति क्या कर दी है हमने, वस्तु को हमने रख दिया है 2F1 पर। अब किस प्रकार का प्रतिबिंब बनेगा, बना करके देख लेते हैं। अगर आप 2F1 पर वस्तु को रख रहे हो तो जो आपका प्रतिबिंब है वो 2F2 पर बनना चाहिए, हमने ये टेबल में देखा है। अब बना करके देखते हैं कि क्या होता है। ये F2 और ये 2F2। पहला नियम, प्रकाश किरण अगर, अच्छा हमने प्रतिबिंब तो रखा ही नहीं, वस्तु तो रखी नहीं, पहले हम वस्तु को रख लेते हैं। ये रही हमारी वस्तु। अगर प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर आ रही है तो लेंस से अपवर्तित होने के बाद में फोकस से होकर के निकल जाएगी। और दूसरा केस क्या होगा कि अगर हमारी प्रकाश किरण प्रकाशिक केंद्र से होती हुई आ रही है तो ये बिना अपने पथ से विचलित हुए सीधे सीधे निकल जाएगी। यहाँ अगर हम इसको ट्रेस करते हैं तो हमारा जो प्रतिबिंब है वो कहाँ बन रहा है, 2F2 पर बन रहा है। तो प्रतिबिंब के बारे में हम मुख्य बिंदु क्या लिख सकते हैं कि जो हमारा प्रतिबिंब है यह प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, तो हमारा यह प्रतिबिंब की जो स्थिति है सबसे पहले वो है 2F2 पर। फिर देखेंगे हम आगे कि उसका प्रकृति कैसी है, तो प्रकृति हमें दिख रही है कि वास्तविक है, वह उल्टी है। तीसरा हम देखेंगे आकार कैसा है, तो आकार जो है वो वस्तु के समान आकार का है, वस्तु के बराबर ही बना है, वस्तु के समान आकार का प्रतिबिंब हमें यहाँ प्राप्त होगा। ठीक है, नेक्स्ट केस, जिस चीज को जितना डिटेल में पढ़ोगे वो उतने अच्छे से याद रहती है। अगर डायरेक्ट सिर्फ टेबल रटने की कोशिश करोगे तो कोई सेंस नहीं है। यहाँ हमारा प्रकाशिक केंद्र F1, 2F1, F2 और 2F2। अब हम वस्तु को कहाँ रखेंगे? अब हम वस्तु को रखने वाले हैं 2F1 और F1 के बीच। तो 2F1 तथा F1 के बीच में रखेंगे। चलो रखते हैं, ठीक है। ये रहा, कलर चेंज कर दें, ठीक है। यहां से गया और फोकस से निकल जाएगा। सेम सेम ही रूल यूज कर रहे हैं। मेरे को लग रहा है थोड़ा तिरछा हो गया है, तो यहाँ हम इसे दोबारा ड्रॉ कर लेंगे। दूसरा रूल क्या देखेंगे हम कि प्रकाशिक केंद्र से आ रहा है तो बिना विचलित हुए प्रकाशिक केंद्र से ही निकल जाएगी। अब इस लाइन को हमें आगे एक्सटेंड करना पड़ेगा, तो यहाँ हम इस तरीके से एक्सटेंड कर देंगे, उसको आगे खींच देंगे। हम क्या देख रहे हैं कि जो हमारी अपवर्तित किरणें हैं वो कहाँ मिल रही है, 2F2 के आगे मिल रही है। तो इस स्थिति में हम क्या बोल सकते हैं कि जो हमारा प्रतिबिंब है वो प्रतिबिंब की स्थिति क्या है? तो स्थिति हमको क्या दिखाई दे रही है, विकट नहीं, स्थिति दिखाई दे रही है 2F2 के आगे की तरफ, है ना, 2F2 के परे लिख दें हम। फिर प्रकृति कैसी है, तो प्रकृति तो वही वास्तविक व उल्टी, वास्तविक व उल्टी। और तीसरा आकार कैसा है, तो आकार हमें दिख रहा है बिंब से, जो हमारा बिंब है उसकी तुलना में बड़ा आकार है, तो बिंब से बड़े आकार का हमारा यहाँ प्रतिबिंब बन रहा है। 6 में से 4 केस तो हो गए हैं हमारे, बचे हुए 2 केस हम और बना लेते हैं। याद रखना है देखो बच्चों, ये इसके बिना फिर क्वेश्चंस में दिक्कत आती है। 2 केस हमारे बचे हुए हैं। अभी हमने लास्ट में हमारे बिंब को कहाँ रखा था, 2F1 और F1 के बीच में रखा था। अब मैं हमारे बिंब को कहाँ रख लूंगी, अब मैं बिंब को उठा करके रख दूंगी कहां पर, F1 पर। अब देखते हैं क्या होता है। तो ये तो केस याद आया कि अगर आप बिंब को फोकस पर रख रहे हो तो प्रतिबिंब कहाँ बनना चाहिए, अनंत पर। तो बनाते हैं हम, अनंत पर बनता है या नहीं बनता है। F1 पर रखा, सीधा आया, पास हो गया।
निकल गया। दूसरा केस हम क्या रखेंगे कि इस तरीके से। अब हम क्या देख रहे हैं कि ये जो दोनों प्रकाश किरणें हैं ना, एक दूसरे के समांतर चल रही है। ये जो हमारी दोनों प्रकाश किरणें हैं ये एक दूसरे के समांतर हैं, और एक दूसरे के समांतर जो किरणें होती हैं या फिर एक दूसरे के समांतर जो रेखाएं होती है वो अनंत पर जाकर के कहीं मिलती है। तो यहाँ से हम क्या कंक्लूजन निकाल लेते हैं कि जो हमारा प्रतिबिंब बनेगा ना, जो हमारा यहाँ पर प्रतिबिंब बनेगा, यह प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? अनंत पर बनेगा, क्योंकि समांतर प्रकाश किरणें जो है अनंत पर जाकर के या फिर समांतर रेखाएं जो है एक दूसरे से अनंत पर मिलती है। अब क्योंकि जहां पर भी मिलेगी इन प्रकाश किरणों का, अपवर्तित प्रकाश किरणों का वास्तविक प्रतिच्छेदन होगा, तो कैसी बनेगी? वास्तविक व उल्टा प्रतिबिंब बनेगा, और बहुत दूर जाकर के कहीं मिलेगी तो यहाँ पर जो हमारा प्रतिबिंब बनेगा वो कैसा होगा? अत्यधिक बड़ा। ठीक है, अब क्या करूंगी उठा करके, अब मैं हमारे इस वस्तु को उठा करके और पास ले आती हूँ, जो हमारा छठा केस होने वाला है कि अगर मैं वस्तु को F1 और O के बीच में रखूं, वस्तु को कहाँ रख रही हूं? अगर मैं वस्तु को F1 तथा O के बीच में रखती हूं, ठीक है, बनाए, चलो ड्रॉ करते हैं। ये रहा प्रकाशिक केंद्र F1, 2F1, F2 और 2F2। बिंब कहाँ रखेंगे? F1 और O के बीच। प्रकाश किरण इस प्रकार आएगी मुख्य अक्ष के समांतर और F2 से होकर के गुजर जाएगी। दूसरी प्रकाश किरण कैसे आएगी? O से होती हुई आएगी और ऐसे चली जाएगी। अब देखो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि ये जो दोनों प्रकाश किरणें हैं ना, एक दूसरे से दूर जा रही है। मतलब ये यहाँ पर इधर अगर हम इसको मिलाएंगे तो ये यहाँ पर आकर के कहीं पर एक दूसरे से मिलेगी, और जो हमारा प्रतिबिंब बनेगा वो कहाँ बनेगा? हमारा जो प्रतिबिंब है वो कहाँ बनेगा? जिस साइड हमारी वस्तु है वहीं हमारा प्रतिबिंब बनेगा।
तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? बिंब की तरफ ही बनेगा, जहां पर बिंब रखा है उसी साइड आपका प्रतिबिंब बनेगा। प्रकृति कैसी होगी? हम देख रहे हैं कि यहाँ पर हमें मिलती हुई प्रतीत होती है, अपवर्तित प्रकाश किरणें एक दूसरे से मिलती हुई प्रतीत हो रही है, वास्तव में नहीं मिल रही है। तो हम क्या बोल देंगे कि यहाँ पर जो हमारा प्रतिबिंब बनेगा इसकी प्रकृति कैसी होगी? इसकी होगी प्रकृति आभासी व सीधा। आकार कैसा है इसका? देखो ये हमारा बिंब है, ये हमारा प्रतिबिंब है, तो जो आकार है वो बिंब की तुलना में बड़ा ही है। इस प्रकार से कुछ प्रतिबिंब निर्माण होते हैं लेंसों के द्वारा। भाई आपको हो सकता है कि इमेज दे करके चार ऑप्शन दे दे, उसमें से पूछ ले कौन सा सही है, तो आपने खुद ने बनाया होगा तभी तो आपको पता होगा ना कि कौन सा सही है। कभी भी किसी चीज को हल्के में नहीं लेना, टॉपिक का बाहर का तो नहीं है ना, वो किस प्रकार किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, अब हमारे पास में दो केस और बच रहे हैं। दो केस और कौन से बच रहे हैं मैम? छह ही तो होते हैं। तो बेटा अवतल लेंस के दो केस होते हैं, वो यहाँ बच रहे हैं। अवतल लेंस में सिर्फ दो ही केस है। एक तो इसमें हमेशा जो प्रतिबिंब बनता है उसकी प्रकृति आभासी व सीधी ही होती है, और हमेशा वस्तु की तुलना में जो प्रतिबिंब बनेगा वो छोटा ही बनेगा। दो ही केस है। पहला केस है अगर हम अनंत पर बिंब को रखते हैं तो प्रतिबिंब हमें फोकस पर प्राप्त होता है, और प्रकाशिक केंद्र और 2F2 के बीच आप कहीं पर भी बिंब को रख दे, आपको जो प्रतिबिंब है वो फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच में ही मिलेगा और वस्तु की साइड ही मिलता है। तो वस्तु की साइड ही आपको यहाँ पर प्रतिबिंब मिलेगा। मैं यही बना देती हूँ क्योंकि इसकी टेबल यही बनी हुई है ना, तो ज्यादा बेटर रहेगा। तो पहला केस बना रही हूं मैं, ये हमारा अवतल लेंस है। अब देखो ऊपर ही टेबल में लिखा हुआ है इसलिए मैं यहाँ मेंशन नहीं कर रही हूँ। पहला केस बना रही हूँ, तो पहले केस में हम वस्तु को कहाँ रख रहे हैं? अनंत पर रख रहे हैं, और आपको पता है कि अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें जो है मुख्य अक्ष के सदैव ही समांतर ही आती है, तो इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो मुख्य अक्ष के समांतर आएगी, इस प्रकार फैल जाएगी। कलर दूसरा ले लेते हैं। मुख्य अक्ष के समांतर आएगी और ऐसे फैल जाएगी, और यहाँ पर भी मुख्य अक्ष के समांतर आई, फैल गई। असल में तो मिलने से रही, पीछे हम इसको ऐसे मिलाएंगे तो हमारा जो प्रतिबिंब है वो कहाँ बन रहा है, F1 पर बन रहा है। जिस साइड वस्तु है उसी साइड बन रहा है F1, और बहुत छोटा बनेगा, बिंदु आकार का बनेगा, वास्तविक वह सीधा बनेगा। दूसरा केस हम ले लेते हैं कि अनंत से प्रकाशिक केंद्र के बीच में आप आपके बिंब को कहीं भी रख दो, तो उस केस में किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है वो हम देख लेते हैं। ये हमारा F1, ये हमारा 2F1, ये हमारा F2 और ये हमारा 2F2। जो हमने उत्तल दर्पण में पढ़ा था ना दो केस, वही सेम है अवतल लेंस के लिए। यहाँ पर हम कहीं पर भी रख देते हैं, यहाँ रख देते हैं, अनंत से प्रकाशिक केंद्र के बीच में कहीं भी रख दो, कोई फर्क नहीं पड़ना है। रख दिया है, ठीक है। थोड़ा सा बड़ा करूं, दिखाई नहीं दे रहा होगा ना, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। पहला केस समांतर आएगा, इस तरीके से फैल जाएगा। दूसरा क्या है कि अगर प्रकाशिक केंद्र से, पहले तो उसको अपन डॉटेड करके बना लेते हैं, और दूसरा क्या है कि अगर प्रकाशिक केंद्र से होते हुए आ रहा है तो प्रकाशिक केंद्र से बिना विचलित हुए निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि जो हमारी प्रकाश किरणें हैं वो यहाँ पर मिल रही है और यहाँ पर भी वो वास्तव में नहीं मिल रही है, मिलती हुई प्रतीत हो रही है। तो इस केस के अंदर जो हमारा प्रतिबिंब है वो फोकस और प्रकाशिक केंद्र के मध्य बन रहा है, बीच में कहीं भी बन सकता है। दूसरा क्या है कि बिंब की तुलना में जो प्रतिबिंब का आकार है वो बहुत ज्यादा छोटा है। तो ये दो केस है जो हमने यहाँ पर देखे हैं। यही था हमारा लेंसों द्वारा प्रतिबिंब निर्माण। लेंस से संबंधित सूत्र फॉर्मूला। देखो अब आप लेंस से संबंधित जब दो सूत्र याद करोगे तो एक होता है लेंस मेकर सूत्र और दूसरा होता है लेंस सूत्र। लेंस सूत्र तो आपने छोटी क्लास में पढ़ा है, 1/f बराबर 1/v minus 1/u, जिसमें से जो f है हमारा वो क्या होती है, लेंस की फोकस दूरी है, लिखा हुआ है यहाँ पर, मैं नहीं लिख रही दोबारा से। जो हमारा f है वो क्या है, लेंस की फोकस दूरी है। U जो है वो लेंस से बिंब की दूरी और v जो है वो प्रतिबिंब की लेंस से दूरी है। जैसे कि इस केस के अंदर मैं आपको बता देती हूँ, हमने अभी ड्रॉ करा है, तो यहाँ पर कलर दूसरा ये वाला, हाँ, तो यहाँ पर ये F1 और O के बीच की जो दूरी होगी ना वो हमारी फोकस दूरी हो जाएगी। आपका बिंब कहाँ पड़ा है, ये पड़ा है, तो लेंस के प्रकाशिक केंद्र से बिंब के बीच की दूरी को हम U से दिखाते हैं, और जो प्रतिबिंब बना है वो कहाँ बना है, यहाँ बना है। तो प्रकाशिक केंद्र से प्रतिबिंब के बीच की जो दूरी होती है उसको हम फिर v से दर्शा देते हैं। यहाँ आपको एक बात और क्या ध्यान रखनी है कि जो हमारा, देखो हमने दो प्रकार के लेंस पढ़े हैं, एक तो है उत्तल लेंस और दूसरा है अवतल लेंस। तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी कैसी होगी बच्चों? उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी है वो होती है हमेशा धनात्मक। कैसी होगी?
धनात्मक। और अवतल लेंस की जो फोकस दूरी है वो सदैव कैसी होती है? ऋणात्मक। चिन्ह परिपाटी पढ़ाई थी ना मैंने आपको, दर्पण के बारे में जब पढ़ाया था तो चिन्ह परिपाटी बताई थी, और मैंने कहा था कि दाईं ओर जो भी हम चीजें लेते हैं उनको हम धनात्मक कैलकुलेट करते हैं और बाईं ओर जो भी हमारी चीजें आती है उसे हम ऋणात्मक रखते हैं। तो अगर मान लो यहाँ पर हमारा उत्तल लेंस होगा तो उत्तल लेंस क्या करता है, जो भी प्रकाश किरणें आती हैं समांतर उनको एक पॉइंट पर इकट्ठी कर देता है और क्या बोलते हैं हम कि मुख्य अक्ष से समांतर आने वाली प्रकाश किरणें लेंस से अपवर्तन के बाद में जिस बिंदु पर मिलती है वही बिंदु तो उत्तल लेंस का क्या होता है, फोकस बिंदु होता है। तो फोकस बिंदु कहाँ आ रहा है, दाईं ओर आ रहा है, तो धनात्मक फोकस दूरी हो जाएगी। और यही अगर मैं अवतल लेंस की बात करूं तो अवतल लेंस में मुझे क्या पता है कि जो भी प्रकाश किरणें आती है तो फैला देता है सबको। तो हमें क्या लगता है पीछे यहाँ से कहीं से हमारी प्रकाश किरणें आती है और यहाँ पर मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरणें लेंस से अपवर्तन के बाद में जिस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती है उसी बिंदु को तो हम अवतल लेंस का फोकस बिंदु बोलते हैं। तो यहाँ पर ये हमें बाईं ओर जो है वो मिलती हुई प्रतीत हो रही है और बाईं ओर जो भी चीजें हैं हम उसे देखो, बाईं ओर को आप कैसे नेगेटिव ले रहे हो कि यहाँ पर ये हमारा प्रकाशिक केंद्र आएगा और प्रकाश किरणें यूं आती है। अब अगर आपको इस फोकस दूरी को नापना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उसे इस दिशा के अंदर चल के आना पड़ेगा और ये दिशा क्या है, प्रकाश किरण से आने वाली विपरीत दिशा में है। तो प्रकाश किरण से आने वाली प्रकाश किरण जिस भी दिशा से आती है अगर उसके विपरीत दिशा में आप कोई भी दूरी नापते हो तो वो वैसे भी ऋणात्मक होती है। और जो हमारा निर्देशांक ज्यामिति है उसे हमें मालूम है, कार्टेशियन प्लेन जो हमने पढ़ा है कि दाईं ओर वाली चीजें हमारी धनात्मक होती है, बाईं ओर वाली ऋणात्मक होती है, और ये जो फोकस दूरी है बाईं ओर आ रही है तो वहां से भी हम इसे ऋणात्मक ही बोल सकते हैं। कैसे भी याद कर लो, पॉइंट है, याद रखना जरूरी है। एक होता है लेंस निर्माता सूत्र या फिर लेंस मेकर फॉर्मूला। अब देखो बच्चों यहाँ पर क्या है कि आपका जो लेंस है ना, अगर उसका अपवर्तनांक बदलता है या फिर अगर आप लेंस को किसी दूसरे माध्यम में लेकर के जाते हो तो लेंस की जो प्रकृति है वो भी बदल जाती है। कैसे बदलती है उसको हम आगे डिस्कस करेंगे यहाँ पर। तो लेंस मेकर सूत्र को हम यहाँ पर किस प्रकार से दिखा सकते हैं, पहले हम यहाँ पर वो देखने वाले हैं। देखो लेंस मेकर सूत्र को आप बता सकते हो, यहाँ पर तो ऐसे लिखा हुआ है लेकिन हमें याद भी तो होना चाहिए। 1/v minus 1/u भी आप कहीं कहीं पर लिख करके देखोगे, लेकिन आपको पता है कि 1/v minus 1/u का जो मान है वो f के बराबर ही है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 1/f बराबर, यहां पर मैं आपको बता रही हूं म्यू लेंस। म्यू लेंस मतलब लेंस का अपवर्तनांक। म्यू लेंस का क्या मतलब है? लेंस का अपवर्तनांक माइनस लेंस किस वातावरण में है या फिर सराउंडिंग, उसका अपवर्तनांक बटा लेंस जिस वातावरण में है उसका अपवर्तनांक ब्रैकेट में माइनस 1/R1 minus 1/R2। ये आप लेंस मेकर सूत्र जो है वो यहाँ पर याद कर सकते हो। और R1 और R2 क्या हो जाएगा यहाँ पर, जो भी हमारा लेंस होगा उसकी त्रिज्याएं, उसके दो पृष्ठ होते हैं तो उसकी जो त्रिज्याएं हैं वो हमारी R1 तथा R2 हो जाएगी। यहाँ पर मैं आपको और अच्छे से बता देती हूँ कि देखो जो हमारा लेंस मेकर सूत्र है आप उसको कैसे याद रख सकते हो, दो तरीके से याद रख सकते हो। एक तो 1/v minus 1/u बराबर म्यू एल, मतलब लेंस का अपवर्तनांक, ज्यादातर क्राउन ग्लास का बना हुआ होता है तो 4/3, और यहाँ पर सराउंडिंग मतलब जो प्रकाश किरण है वो हवा से लेंस में आ रही है, पानी से लेंस में आ रही है, तो उस हिसाब से उसका अपवर्तनांक हो जाएगा बटा वातावरण का अपवर्तनांक 1/R1 minus 1/R2। अब देखो है ना, कहीं कहीं पर इस चीज को F करके लिख सकते हो आप, क्योंकि लेंस मेकर सूत्र से हमें पता है 1/v minus 1/u बराबर 1/f, तो यहाँ से 1/f लिख दूंगी मैं। यहाँ पर mu L minus mu S बटा म्यू एस, अच्छा इसको और कहीं कहीं पर 1 भी लिखा हुआ देखा है हमने, तो 1 भी लिख सकते हो। ये क्या है, म्यू एस अलग अलग कर दो, म्यू एस बटा म्यू एस, इस चीज को 1 लिख सकते हैं ना हम, ये चीज हमारी 1 हो जाएगी। और यहाँ पर 1/R1 minus 1/R2, तो इस पूरे सूत्र को फिर मैं और कैसे लिख सकती हूँ, 1/f बराबर म्यू एल बटा म्यू एस माइनस 1, 1/R1 minus 1/R2। अब लेंस की जो प्रकृति है ना वो बदल भी सकती है, कैसे बदलेगी वो हम आगे इसी लेक्चर में आगे डिस्कस करने वाले हैं। इतना क्लियर है? आगे चलें, आगे चलेंगे। I hope so ये दोनों फॉर्मूलाज याद हो गए हैं, 2-3 बार लिख लो, हैंड टू हैंड याद हो जाएंगे। लेंस की क्षमता, किसी भी लेंस की क्षमता को अगर आपको निकालना है तो आपको क्या करना है, लेंस की जो फोकस दूरी है मीटर में, उसको आप उसका रेसिप्रोकल कर दो, 1 बटा में कर दो, ठीक है। ये मीटर लिखा हुआ है बच्चों, है ना, एक सेकेंड। जैसे मैं बोल रही हूँ कि कोई लेंस है उसकी फोकस दूरी 2 मीटर है, तो इसकी पावर कितनी होगी, तो कुछ दिमाग नहीं लगाना है, 1/2 मीटर में रखा है, है ना, ध्यान रखना। तो इसकी जो क्षमता है वो कितनी हो जाएगी, 0.5।
अब क्योंकि यहाँ पर मेरा जो आंसर है वो पॉजिटिव आ रहा है और जो फोकस दूरी है वो धनात्मक है, मतलब लेंस कैसी प्रकृति का है, लेंस जो है हमारा अभिसारी लेंस है, उत्तल लेंस की बात हो रही है। और अगर F negative है तो हमें पता है अवतल लेंस की बात हो रही है, तो उसकी क्षमता भी जो है हमारी ऋणात्मक ही आती है। दूसरी चीज क्या है कि मैम अगर सेंटीमीटर में दे रखा हो तो सेंटीमीटर में दे रखा है तो हम रखेंगे 100 बटा फोकस दूरी, जब सेंटीमीटर में आपको इंफॉर्मेशन दे रखी हो। यही अगर आपको बोल दूं कि कोई दो लेंस है इस तरीके से, इसकी फोकस दूरी F1 है, इसकी फोकस दूरी F2 है, बताओ इसकी क्षमता क्या होगी? तो कुछ नहीं करना है, इसकी जो टोटल क्षमता होगी वो दोनों की क्षमता के योग के बराबर होगी। अगर मान लो कि आपको मीटर में दे रखा है तो हम लिख सकते हैं 1 बटा F1 metre के अंदर प्लस 1 बटा F2 metre के अंदर, या फिर लिख सकते हो 100 बटा F1 centimetre के अंदर और प्लस 100 बटा F2 centimetre के अंदर। आपकी इच्छा है कैसे भी निकालो, आंसर सिंपल है। ऐसे तीन रख देंगे तो तीनों के फोकस दूरियों को आप व्युत्क्रमित करके जोड़ते जाओ, आपके पास में उत्तर आता जाएगा। ठीक है, अगला देखें, अगर आपके पास में न्यूटन के लिए कोई सूत्र दे रखा है, फॉर्मूला फॉर लेंसेज, ये बोल रहा है कि आपके पास में कोई वस्तु है, ये आपकी वस्तु ऑब्जेक्ट, और इस वस्तु की जो दूरी है लेंस की दोनों पृष्ठों से, अगर इसकी जो फोकस दूरी है वो कितनी है। देखो, यदि किसी वस्तु के लेंस के प्रथम फोकस दूरी से दूरी A1 है और द्वितीय फोकस दूरी से दूरी A2 है, तो यहां पर आप उस लेंस की फोकस दूरी कैसे निकाल सकते हो? रूट A1 बटा सॉरी रूट A1 into A2। यहां पर आपके पास में कोई लेंस है, इस लेंस की दो फोकस दूरी है, ये ये प्रकाशिक केंद्र, ये F1, ये F2। यहां पर मान लो मैंने कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, अब इस ऑब्जेक्ट की फोकस दूरी से जो दूरी है प्रथम फोकस से वो तो A1 है, और दूसरी फोकस दूरी से इस ऑब्जेक्ट की जो दूरी है वो A2 है। तो इस स्थिति में अगर आप डायरेक्ट लेंस की फोकस दूरी निकालना चाहते हो तो आप क्या कर दोगे, रूट A1 into A2, और आपका उत्तर जो है यहाँ पर आ जाएगा। ये हो गया हमारा टॉपिक। छोटे छोटे फॉर्मूलाज हैं जो याद रखने हैं। लेंस का आवर्धन, लेंस कितनी बड़ी या छोटी इमेज बना रहा है उसको हम लेंस का आवर्धन बोलते हैं। तो लेंस का आवर्धन सूत्र बड़ा ही सिंपल है। यहाँ पर हम देखते हैं जो हमने दर्पण का देखा था ना उसी प्रकार है। तो m बराबर v बटा u, v क्या है, प्रतिबिंब की प्रकाशिक केंद्र से दूरी, और u क्या है? बिंब की प्रकाशिक केंद्र से दूरी। इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, वस्तु के आकार का अनुपात, सॉरी प्रतिबिंब के आकार का अनुपात बिंब के आकार के साथ। ये दोनों ही सूत्र है। और यहाँ पर कुछ मुख्य बिंदु हैं जो आपको ध्यान रखने हैं कि अगर m का मान हमारा 1 से छोटा आता है या फिर 1 के बराबर आता है या फिर 1 से बड़ा आता है। 1 से छोटा मान अगर आ रहा है m का, तो जो हमारा प्रतिबिंब बना है वो कैसा बना है? छोटा बना है। अगर m का मान 1 के बराबर आ रहा है, मतलब प्रतिबिंब और बिंब का जो आकार है वो समान है। प्रतिबिंब और बिंब जो है वो समान आकार के है। तीसरी चीज हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि अगर आपका जो m का मान है वो 1 से बड़ा आ रहा है, मतलब h dash की वैल्यू ज्यादा होगी। h dash कौन है? प्रतिबिंब का आकार, मतलब यहाँ पर जो हमारा प्रतिबिंब बनेगा वो कैसा बनेगा? बड़ा बनेगा। ठीक है, इतना क्लियर है। अब m जो है आपका धनात्मक भी आ सकता है और ऋणात्मक भी आ सकता है, दोनों आ सकते हैं। तो इन चिन्ह से क्या हमें कुछ पता लगता है? तो बिल्कुल बच्चों, इन चिन्ह से हमें पता लगता है कि जो हमारा प्रतिबिंब बना है उसकी प्रकृति कैसी है। देखो, यह h dash वाले h से देखते हैं हम। अगर हमारा प्रतिबिंब सीधा बनेगा, है ना, और हमारा बिंब भी अगर सीधा होगा, है ना, तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं कि प्रतिबिंब और बिंब दोनों ही सीधे बने हैं, तो मतलब जो h dash और h का मान है वो कैसा होगा? धनात्मक होगा। तो यहाँ पर जो हमारा बनने वाला प्रतिबिंब है वो कैसा होगा? आभासी होगा। ठीक है, और अगर हमारा जो प्रतिबिंब है वो उल्टा बनता है तो h dash का मान जो है हमारा क्या हो जाएगा? ऋणात्मक हो जाएगा। h का मान तो सदैव धनात्मक रहता है, h dash का मान ऋणात्मक हो जाएगा अगर प्रतिबिंब उल्टा बना है तो, वास्तविक वो उल्टा बनता है ना। तो अगर आपके m के मान की जो वैल्यू है वो ऋणात्मक आती है तो मतलब आपका जो प्रतिबिंब बना है उसकी प्रकृति कैसी है? वास्तविक। I hope ये दोनों पॉइंट आपके क्लियर है, नोट कर लें आप इनको। लेंस की जो हमारी क्षमता है उसका मान, उसके लिए हमारे पास में एक और फॉर्मूला है, तो यहाँ पर वो हम एक फॉर्मूला और देख लेते हैं, और वो एक फॉर्मूला और जो है वो हमारा है m बराबर f बटा f plus u। Lens की आवर्धन क्षमता अगर आपको निकालनी है तो आप इस सूत्र का उपयोग भी कर सकते हैं। इसको हम क्या बोल रहे हैं? लेंस की आवर्धन क्षमता का सूत्र। और अगर दर्पण की पूछ ली तो, दर्पण की आवर्धन क्षमता पूछ ली तो दर्पण की, इसको दूसरे कलर से लिख देते हैं, अगर हमसे दर्पण की आवर्धन क्षमता, इसको हटा रही हूं मैं ना, I hope आप स्क्रीनशॉट ले चुके हैं। तो अगर आपके दर्पण की आवर्धन क्षमता पूछी जा रही है तो आप क्या कर दोगे, छोटा सा चेंज कर दोगे, m बराबर f बटा f minus u, ये सूत्र यहाँ पर हो जाएगा। इसको भी नोट कर लें आप। ओके, नेक्स्ट टॉपिक पे आए, नेक्स्ट टॉपिक पे आएंगे अब हम। V व U का मान उचित चिन्हों के साथ, अच्छा ये तो बता दिया मैंने आपको, ये आवर्धन क्षमता का सूत्र। अच्छा ये उल्टा कर दिया आप, तो ये एक ध्यान रखोगे तो आपका हो जाएगा। ये देखो दर्पण के आवर्धन क्षमता, सॉरी लेंस का जो आवर्धन क्षमता है उसका सूत्र आपको दे दिया है। क्षेत्रीय आवर्धन अगर आपको पूछ ले तो क्षेत्रीय आवर्धन कैसे बता सकते हो आप, m बराबर प्रतिबिंब का क्षेत्रफल बटा वस्तु का क्षेत्रफल। प्रतिबिंब के क्षेत्रफल को AI से लिख रहे हैं और वस्तु के क्षेत्रफल को AO से लिख रहे हैं, तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो। अब यहाँ पर जब आप एरिया निकालते हो किसी भी चीज का तो क्या करते हो, length into length, side into side, square कर देते हो। तो यहाँ पर जो भी हमारा सूत्र है, अगर आपसे क्या पूछ लिया है, अगर आपसे यहाँ पर रेखीय आवर्धन पूछ लिया है तो आप क्या कर दोगे, इस सूत्र का स्क्वायर यहाँ पर कर दोगे, और यहाँ पर ये बीच में ना is equals to है। तो अगर रेखीय आवर्धन पूछ लिया है तो मेरे साथ में लिखो m square बराबर f बटा f plus you का होल स्क्वायर, या फिर प्रतिबिंब का क्षेत्रफल बटा बिंब का क्षेत्रफल, कैसे भी आप इसको लिख सकते हो। अब कुछ महत्वपूर्ण चीज के बारे में बात कर ली जाए कि अगर मान लो मैं किसी F focus दूरी वाले लेंस को, अच्छा ये एक और है, इसको भी देख लो फिर हम उसके बारे में बात करते हैं। बोल रहा है कि अगर मान लो उत्तल लेंस की ओर, वैसे तो इतना पूछा नहीं जाता है लेकिन फिर भी देख लो कि अगर आपके मान लो कि उत्तल लेंस की ओर कोई वस्तु है, उत्तल लेंस की ओर कोई वस्तु जो है वो पहले v वेग के नियत चाल से चल रही थी, और जैसे जैसे यह वस्तु लेंस के पास में आती जाएगी वैसे वैसे जो इसकी गति है वो तेज हो जाएगी। तो मान लो यहाँ पर ये जो है हमारा ये जो है हमारा वस्तु पहले जिस चाल से चल रही थी उसको हम V0 मान लेते हैं, जो कि एक नियत चाल है, लेकिन जैसे ही वो दर्पण के पास में पहुंचेगा उसकी गति तेज हो जाएगी। तो बाद में जो उसकी तेज गति होगी उसका मान आप कैसे निकाल सकते हो, तो बाद में जो तेज गति होगी उसका मान आप इस सूत्र से निकाल सकते हो कि यहाँ पर v, तब प्रतिबिंब प्रारंभ में धीरे धीरे, अच्छा सॉरी मैंने उल्टा बोल दिया कि यहाँ पर जब हमारा वस्तु जो है उत्तल लेंस की ओर अनंत फोकस तक नियत चाल V0 से गति करता है, तब प्रतिबिंब जो है पहले तो धीरे धीरे चलेगा। मतलब यहाँ पर मान लो कि कोई लड़का है वो अनंत से दर्पण की ओर भागता हुआ आ रहा है, तो जब ये दर्पण से भागता हुआ आएगा अनंत से, तो अनंत से ये जब आ रहा है तो अनंत से फोकस तक अगर ये नियत चाल V0 से आ रहा है, अनंत से फोकस तक अगर ये जो हमारा लड़का है ये V0 चाल से भाग करके आ रहा है, तो प्रतिबिंब जो है भाई, प्रतिबिंब वस्तु की अगर स्थिति बदल रही है तो प्रतिबिंब की भी स्थिति बदलेगी। तो यहाँ पर जो इस बच्चे का प्रतिबिंब है वो शुरुआत में तो धीरे धीरे, प्रारंभ में तो धीरे धीरे और बाद में तेजी से गति करता हुआ हमें नजर आएगा। तो अगर आपको ये पता लगाना है कि इस वस्तु का प्रतिबिंब की चाल क्या है, तो आपको क्या कर देना है, जो हमने लेंस का आवर्धन सूत्र पढ़ा था ना, जो हमने लेंस का आवर्धन सूत्र पढ़ा था, उस आवर्धन सूत्र को आप गुणा कर दो बिंब की चाल से, तो आपको प्रतिबिंब का चाल पता लग जाएगा। वापस बोल देती हूँ, मैं बोल रही हूँ कि उत्तल लेंस के सामने कोई बच्चा अनंत से दौड़ कर आता है फोकस तक, और वो उसकी जो चाल है दौड़ने की वो क्या है, V0 नियत चाल से दौड़ करके आ रहा है। अब क्योंकि दर्पण हमारे लेंस के सामने जो बिंब है उसकी स्थिति बदल रही है तो प्रतिबिंब की स्थिति भी बदलेगी। तो प्रतिबिंब की स्थिति जब बदलेगी तो प्रतिबिंब की चाल क्या रहने वाली है, तो प्रतिबिंब की चाल हम यहाँ पर निकालने के लिए लेंस के आवर्धन को जो हमारा बिंब है उसकी नियत चाल से गुणा कर देंगे तो हमारा यहाँ उत्तर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बेटा जो फॉर्मूलाज है ना इनमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तगड़े, और क्वेश्चन कराऊंगी ना जब फिर आपको लगेगा कि नहीं जरूरी है ये सारी चीजें। अच्छा ये सूत्र कहीं देखा देखा लगा है? पहली बात तो देखो इसमें गलती है, इधर इसको एल कर लो। ये सूत्र कहीं देखा है क्या? देखा है बच्चों, देखा है। कहाँ देखा है, कहाँ देखा है? लेंस मेकर सूत्र देखा है। 1/f बराबर क्या था? म्यू अब यहाँ पर द्रव्य में रखा है ना, इसीलिए ऐसा बोल रहा है। म्यू एल मतलब लेंस का, म्यू एल मतलब लेंस का अपवर्तनांक और म्यू जी मतलब जो हमारा लिक्विड है उसका अपवर्तनांक। बोल रहा है कि अगर आप लेंस को किसी लिक्विड में डुबो देते हो तो लेंस की फोकस दूरी जो है उसमें परिवर्तन आ जाता है। अब लेंस की फोकस दूरी में क्या परिवर्तन आएगा वो हम देखेंगे, और अगर लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन आ रहा है तो लेंस की प्रकृति भी बदल जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम सूत्र समझ लेते हैं। यहाँ पर ये हमारा वही सूत्र है, देखो वही सूत्र है हमारा, ये लेंस मेकर सूत्र देखा है आपने, वही तो है ये। और यहाँ पर क्या होता है, -1 की जगह म्यू एल बटा म्यू एल बराबर 1 बटा R1 minus 1 बटा R2। अपवर्तनांक के बारे में पढ़ाया था मैंने कि अगर आप दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक देख रहे हो पहले माध्यम के सापेक्ष, तो इसको कैसे लिखते हो, कैसे लिखोगे बच्चों, म्यू 2 बटा म्यू 1 लिख दोगे। तो यहाँ पर ये क्या है, म्यू 2 बटा म्यू 1 ही तो है, और इसी को तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ये और ये चीज तुम्हें सेम नहीं दिखाई दे रही है। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है द्रव का अपवर्तनांक लेंस की सापेक्ष। लेकिन आप सिंपल फॉर्मूला याद रखो, लेंस मेकर सूत्र याद है ना, तो बस उसी से याद रखो, अलग अलग कंफ्यूज नहीं होने का है। देखो मैंने आपको वहां पर क्या बताया था, वहां मैंने आपको सराउंडिंग बताई थी, वहां मैंने आपको क्या बोला था कि अगर आपको लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करनी है तो आप क्या करोगे, लेंस का अपवर्तनांक बटा सराउंडिंग का अपवर्तनांक -1 बटा 1 बटा R1 minus 1 बटा R2। अब यहाँ पर जो सराउंडिंग है ना हमारा, जो आसपास का लेंस का जो वातावरण है बाहर का, वो कोई द्रव्य है। पहले मैं जो अपवर्तन है वो हवा से लेंस में करा रही थी, अब जो अपवर्तन है मैं किसी द्रव्य से लेंस में करा रही हूँ। मैंने लेंस को किसी द्रव्य में डुबो दिया है, तो लेंस का वातावरण क्या हो गया है, बाहर का द्रव्य हो गया है। तो बस सिंपल है। तो यहाँ हम कुछ चीजों को बस यहाँ कंपेयर करेंगे कि अगर हमारे लेंस का अपवर्तनांक, अगर हमारे लेंस का अपवर्तनांक कम होगा द्रव्य के अपवर्तनांक से, तो इस स्थिति में जो लेंस की, इस स्थिति में जो लेंस की प्रवृत्ति है वो नहीं बदलेगी।
नहीं बदलेगी। अगर आपने लेंस को, कोई सा भी लेंस हो सकता है, उसको आपने डुबो दिया है किसी द्रव्य में, बोलोगे मैम लेंस तो ढंग से बनाओ, तो लेंस को यहाँ से क्लोज कर देते हैं, अब ठीक है। मान लो इस लेंस को मैंने किसी द्रव्य में डुबो दिया है, जिसका जो यहाँ पर जो ये द्रव्य है, ये द्रव्य कैसा होगा, द्रव्य का अपवर्तनांक ज्यादा है, मतलब द्रव्य जो है हमारा कैसा हो जाएगा, सघन माध्यम। और ये क्या है हमारा लेंस है, ये कैसा है, विरल है, क्योंकि इसका अपवर्तनांक जो है वो क्या है, उसका जो अपवर्तनांक है द्रव्य का, मतलब द्रव्य बाहरी वातावरण है तो द्रव्य सराउंडिंग का जो अपवर्तनांक है वो ज्यादा है लेंस के अपवर्तनांक से। तो इस स्थिति में जो हमारी लेंस की प्रवृत्ति है उसमें कोई बदलाव नहीं रहेगा। अगर हमने उत्तल लेंस डुबोया है और वो प्रकाश किरण को अभिसार करता है तो वो प्रकाश किरण को अभिसार ही करेगा। और अगर इस द्रव्य में उत्तल अवतल लेंस को डुबोती हूँ और अवतल लेंस हमारा अपसारी प्रकृति का है और वो प्रकाश किरणों को फैलाता है तो वो प्रकाश किरणों को फैलाएगा ही। यहाँ पर इसकी प्रकृति में कोई भी बदलाव नहीं होगा। अगर यहाँ पर मेरे जो दोनों लेंस हैं उनकी, अगर यहाँ पर मेरे जो दोनों लेंस है और जो मेरा सराउंडिंग है उन दोनों का अपवर्तनांक अगर बराबर हो जाता है तो क्या होगा, तो जो हमारा लेंस है वो एक समतल पट्टी की तरह बर्ताव करेगा, समतल प्लेट की तरह बर्ताव करेगा। यहां पर क्या होगा, लेंस द्रव में कैसे बर्ताव करेगा, समतल पट्टी की तरह। और दूसरा क्या है, जो लेंस है हमारा वो द्रव में अदृश्य हो जाएगा। ठीक, तीसरा केस क्या बच गया है, तीसरा केस क्या है कि लेंस का अपवर्तनांक अगर ज्यादा है द्रव्य के अपवर्तनांक के सापेक्ष, तो यहाँ जो हमारा लेंस है उसकी प्रवृत्ति बदल जाएगी। कैसे? अगर आपने कोई ऐसा द्रव्य लिया है जिसका अपवर्तनांक लेंस के अपवर्तनांक से कम है और उस लेंस को उस द्रव्य में डुबो दिया है, तो जो हमारा, अगर आपने उत्तल लेंस को डुबोया है तो वो उत्तल लेंस जो है अवतल लेंस के प्रकार अवतल लेंस की तरह व्यवहार करने लगेगा। और अगर आप कम लेंस से कम अपवर्तनांक वाले द्रव्य में अगर लेंस को डुबो रहे हो और वो लेंस अगर अवतल लेंस होने वाला है तो फिर वो अवतल लेंस द्रव्य में जाने के बाद में उत्तल लेंस की तरह व्यवहार करेगा। ये कुछ मुख्य बिंदु है जिनको आपको ध्यान रखना है। I hope clear है। एक दो चीजें और देख लेते हैं, फिर हमारा लेंस वाला जो भाग है पूरा ही खत्म हो जाएगा, फिर हम प्रिज्म के बारे में नेक्स्ट लेक्चर में बात कर सकते हैं। अगर दो लेंसों को मैं से सॉरी अगर मैं एक लेंस को बीच में से दो भागों में काट दूं तो जो मेरे दो नए लेंस बनेंगे ना, इस लेंस को मैंने कैसे काटा, ऐसा लेंस था उसको बीच में से काट दिया, तो यहाँ पर जो मेरे दो नए लेंस बनेंगे ना, उन दोनों लेंस की जो फोकस दूरी है वो पुराने वाले लेंस की फोकस दूरी से डबल हो जाएगी। और अगर मैं लेंस को बीच में से काट देती हूँ, ऐसे बीच में से काट देती हूँ, तो लेंस की फोकस दूरी पर कोई भी बदलाव नहीं होगा। लेंस को उसकी मुख्य अक्ष के अनुदिश दो समान भागों में अगर काट दिया जाता है तो पूर्ण लेंस की फोकस दूरी बराबर रहेगी तथा प्रत्येक भाग से प्राप्त प्रतिबिंब की जो तीव्रता है पूर्ण लेंस से प्राप्त प्रतिबिंब की तुलना में कम होगी। यहाँ पर जो आपको इमेज मिलेगी ना, इस केस के अंदर जो इमेज मिलेगी ना, वो थोड़ी सी ब्लर होगी, ब्लर होगी मतलब इतनी क्लियर नहीं होगी, तीव्रता कम होगी। और इस केस के अंदर जो इमेज बनेगी ना, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसकी तीव्रता इस पूरे लेंस से जैसी इमेज बन रही थी ना, वैसे ही आधे आधे लेंस से भी वैसी इमेज बनेगी, तीव्रता पर कोई प्रभाव नहीं होगा। और यहाँ पर अगर आप लेंस को मुख्य अक्ष के अनुदिश अगर काट देते हो तो यहाँ पर जो बनने वाला प्रतिबिंब है उसकी तीव्रता कम हो जाएगी। अच्छा, यहाँ पर क्या है, म्यू ए मतलब हवा का अपवर्तनांक और म्यू डब्ल्यू मतलब जल का अपवर्तनांक। तो अगर जल के अंदर वायु का बुलबुला बन जाता है तो वायु का अपवर्तनांक क्या है, ए, और बाहर क्या है, जल है, और जल का अपवर्तनांक वायु से क्या है, ज्यादा है। तो इस स्थिति में क्या होगा, इस स्थिति में जो हमारा हवा वाला बुलबुला है वो जल के अंदर अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। ये पॉइंट ध्यान रख लेना, सीधा क्वेश्चन पूछ लिया तो आपको टिक करके आ जाना है। लेंस के संयोजन के बारे में बता चुकी हूं मैं कि अगर आप लाइन से 2-3 लेंस को जोड़ देते हो ये मान लो ये आपने 3-4 लेंस को जोड़ दिया है, इसकी फोकस दूरी F1, इसकी F2, इसकी F3, इसकी F4, तो इनकी कंबाइंड फोकस दूरी कितनी हो जाएगी, तुल्य फोकस दूरी क्या होगी, इन सब के योगों के बराबर हो जाएगी। 1 बटा F1, 1 बटा F मतलब तुल्य फोकस दूरी, टोटल फोकस दूरी क्या होगी, इसकी फोकस दूरी बटा एक, इस एक बटा इसकी दूसरे लेंस की फोकस दूरी, एक बटा तीसरे लेंस की फोकस दूरी प्लस एक बटा चौथे लेंस की फोकस दूरी के बराबर हो जाएगी। और यहाँ पर अगर इन सारे लेंस की संयोजन क्षमता निकालनी है तो आप इस प्रकार निकाल सकते हो। हाँ, एक और पॉइंट क्या है कि अगर आपके पास में कोई दो लेंस है, ये F1 और ये F2, इन दोनों लेंस के बीच में ये दोनों लेंस जो है एक दूसरे से d दूरी पर पड़े हुए हैं, ये दोनों लेंस क्या है, एक दूसरे से d दूरी पर पड़े हुए हैं, तो यहाँ पर इन दोनों लेंस की जो फोकस दूरी होगी ना वो क्या हो जाएगी, माइनस d बटा F1 बटा F1 into F2। अगर ये पास पास में पड़े हुए हैं, जुड़े हुए पड़े हुए हैं, तब तो इनकी जो तुल्य फोकस दूरी होगी वो कितनी हो जाएगी, 1 बटा F बराबर 1 बटा F1 plus F2। लेकिन अगर इन दोनों लेंस को मैंने d दूरी से पृथक कर दिया है तो यहाँ पर इनकी तुल्य फोकस दूरी कितनी हो जाएगी, यहाँ पर इनकी तुल्य फोकस दूरी हो जाएगी माइनस का d F1 into F2। ठीक है, और उनकी संयोजन क्षमता अगर आपको निकालनी होगी, यहाँ पर कुछ गड़बड़ है, इसमें प्लस का साइन भी आएगा, एक सेकेंड, यहाँ पर ये चीज नहीं आएगी, ये चीज नहीं आएगी, इसको फॉर्मूला को मैं वापस लिख देती हूँ कि यहाँ पर अगर आपने दो लेंस को एक दूसरे से d दूरी से अलग कर दिया है, इसकी फोकस दूरी F1 है, इसकी फोकस दूरी F2 है, तो अलग कर दिया है ना, तो अलग करने पर इन दोनों की जो आपको टोटल फोकस दूरी निकालनी है वो क्या हो जाएगी, 1 बटा F तुल्य बराबर 1 बटा F1 plus 1 बटा F2 minus d F1 F2, ये इसका सूत्र होगा। और अगर आपको इनकी क्षमता निकालनी है तो इसको क्या लिख दूंगी, P1, इसको लिख दूंगी P2 minus D, और ये क्या हो जाएगा P1 into P2। ये हमारे लेंस से जुड़े हुए सारे इंपॉर्टेंट सूत्र या ऐसे सूत्र जिनके आधार पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, वो सब मैंने आपको यहाँ लिखवा दिए हैं। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे बच्चों प्रिज्म के बारे में। अगर आज का लेक्चर आपको समझ में आया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कनेक्टिविटी फील हुई है या नहीं हुई है, या कहाँ दिक्कत आई है, वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही बच्चों, मिलती हूँ मैं आपसे अगले लेक्चर में जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं प्रिज्म के बारे में। टिल then पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.